हेलो एवरीवन, मैं हूँ स्वाति और आप सभी का स्वागत है Swatis Family Kitchen में। आप देख ही रहे हैं कितनी lacchedar Rabdi यहाँ पे बनके तैयार है, वो भी एक टिप से। ना ही इसमें हमने cornflour डाला है, ना ही maida, ना कुछ, ना ही bread, ऐसे कुछ नहीं डाला है, सिर्फ दूध और चीनी और ऑफकोर्स ड्राई फ्रूट्स तो rabdi में डलती ही है। तो चलिए देखते हैं कि वो क्या चीज़ है जिससे हमारी rabdi इतनी लच्छेदार बनेगी। तो यहाँ पे मैंने ये तीन लीटर दूध लिया है। ये पतीला थोड़ा सा बड़ा है इसलिए आपको कम लग रहा होगा। ये तीन लीटर दूध यहाँ पे है। तो देखिए इस प्लेट से आज हम अपनी रब-, rabdi में ढेर सारे लच्छे लाएंगे और उसमें ना ही हमें इसको स्टीर करते रहना है, ना इस जो traditional Rabdi बनाते हुए हमें दिक्कतें आती है कि उसको स्टीर करते रहना होता है, उसके पास खड़े रहना होता है। तो ऐसे ही आज कुछ भी झंझट नहीं है, एकदम आप उसको रख दीजिए गैस पर, एक प्लेट उसमें डाल दीजिए और आप फ्री होके अपने दूसरे काम पे लग जाइए। यहाँ पे हमारे यहाँ पे पतीला लेंगे तो थोड़ा सा हाइट वाला लीजिए ताकि उसमें दूध में जितनी भी उबाल आए वो नीचे ही रहे। तो देखिए यहाँ पे आधे घंटे से ऊपर हो गया है, हमारा दूध भी अच्छे से गाढ़ा हो गया है। तो करेंगे थोड़ा सा और ये जो प्लेट डाली थी तो निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको निकाल लिया है और ये इसकी कंसिस्टेंसी आधी हो गई है, जैसे हमें चाहिए ना उतनी हो गई है। तो ये आधे से पौन घंटा तो लगता ही है इसमें, लेकिन हमें इसमें स्टीर करते नहीं रहना है। सिर्फ उसमें वो प्लेट हो या कटोरा हो कुछ भी आप डाल सकते हैं और उसको छोड़ दीजिए। तो जितनी हमें कंसिस्टेंसी चाहिए उसकी गाढ़ी उतनी आने तक। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। हमने वो प्लेट निकाल ली है। तो यहाँ पे मैं तीन लीटर के लिए ये दो कटोरी के करीब मैंने यहाँ पे चीनी डाली है। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमारे घर में ज़्यादा मीठा नहीं खाया जाता तो इसलिए मैंने थोड़ी सी चीनी इसमें कम ही डाली है। तो अब हम इसको अच्छे से मिलाएंगे। तो अब ये ड्राई फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ बादाम और काजू लिए हैं। अब हम इन सबको अच्छे से पीस लेंगे। हाँ, इसी में ही मैंने हरी इलायची को डाला था, तीन से चार हरी इलायची, उसका भी पेस्ट है इसमें। अब हम इसको हमारी rabdi में डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स rabdi में आप ज़रूर डालिए, इससे इसका टेस्ट और थिकनेस और भी बढ़ती है। तो अब हम इसको अच्छे से मिलाएंगे और इसको अब हम और दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको पकाना होगा अब हमें। लेकिन अब हमें इसमें प्लेट नहीं डालनी है, प्लेट हमने निकाल ली है। अब मैं इसमें थोड़ा सा नटमग डाल रही हूँ, जायफल। अगर आपको ये पसंद है तो डालिए, नहीं तो वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन इसका टेस्ट rabdi में अच्छा आता है, आप एक बार डाल के ज़रूर देखिए। तो देखिए यहाँ पे हमारी rabdi में थिकनेस आना शुरू हो गया है। ड्राई फ्रूट्स डाल, डालने के बाद इसमें थिकनेस अच्छी आती है। तो ड्राई फ्रूट्स को आप मिक्सी में थोड़ा सा क्रश करके ही डाल दीजिए। देखिए इसकी थिकनेस देखिए आप कितनी गाढ़ी और lacchedar यहाँ पे हमारी rabdi बन गई है। इसे हम और पाँच मिनट के लिए पकाएंगे।
और ये जब ठंडी होगी ना तो और भी गाढ़ी होती है। तो अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारी रबडी ठंडी हो गई है तो मैं इसको सर्व करूँगी। इसमें आप ड्राई फ्रूट्स और चीनी अपने पसंद और टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। देखिए यहाँ पे मैंने सर्व कर ली है। तो हमारे रबडी की कंसिस्टेंसी देखिए आप एक बार, कितनी गाढ़ी और lacchedar Rabdi बन के तैयार है। बिना मेहनत के हमने सिर्फ गैस पर दूध उबालने के लिए रख दिया और उसमें एक प्लेट डाल दी। आप प्लेट डालिए या कोई कटोरी डाल दीजिए और उसको छोड़ दीजिए, फिर आप अपने काम पे लग जाइए। यहाँ पे हमारे lacchedar Rabdi बन के तैयार होगी। तो आपको ये रबडी की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए और अच्छी लगी हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ।